अस्सलामुअलैकुम। बड़ी बड़ी बेकरीज़ में बड़े बड़े रेस्टोरेंट में आप लोग जाकर खाते होंगे बहुत ही ज़बरदस्त caramle Pudding. क्या आपको मालूम है कि कितनी चीप और सस्ते low cost recipe है? बनाना तो इंतहाई आसान है। आज मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि मेरे होम बिजनेस में बहुत बहुत ज़बरदस्त रही है, फीडबैक बहुत अच्छा आता था। अच्छा, मैं क्या गलतियाँ कर रही थी वो भी शेयर करूँगी। और आपको मालूम है जब भी बड़े बड़े रेस्टोरेंट में जाते हैं तो जब इसको सर्व करते हैं तो एक टिप और एक ट्रिक आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आप लोग उस तरीके से बनाएंगे ना और सर्विंग के टाइम पे बनाएंगे या आप कस्टमर को भेजेंगे, छोटा सा जो कप होता है उसके अंदर आपने साथ में बना के वो सॉस भी देनी है। आप यकीन करें कि आपका हिट हो जाएगी ये रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस अमेजिंग सी रेसिपी को, मुंह में घुल जाने वाला caramle Pudding की रेसिपी को। बहुत हर कोई अपने अपने तरीके से बनाता है, लेकिन मैं इसे ग्राइंडर जग में बनाती हूँ और इतना आसान कर दिया बनाना आप सबके लिए कि आप लोग भी चुटकियों और मिनटों में इसको बना लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ ruqaya, आप देख रहे हैं pyari ruqaya ka kitchen। तो यहाँ पर मैंने ले ली है पाँच ब्रेड। अच्छा, मिल्की ब्रेड लेनी है, सादा ब्रेड आपने बिल्कुल नहीं लेनी, कोई टेस्ट नहीं आता उसका इतना ख़ास। इसको मैंने चॉप करके कटिंग कर लिया था और साइड्स रिमूव नहीं करनी है। डेढ़ कप हमने ले लेना है दूध। आप फुल फैट मिल्क ले सकते हो, खुला दूध जो मिलता है, डब्बे वाला दूध, जो भी लेना चाहो आप ले सकते हो, कोई इसमें वो नहीं है, बट ठंडा होना चाहिए, मतलब अच्छा वाला ठंडा, चिल ठंडा नहीं, नॉर्मल। तो डेढ़ कप हमने दूध ऐड कर दिया। इसको हमने सोक कर लेना है ताकि ब्रेड बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। साइड पर हमने बनाते हैं कैरमल, तो उसके लिए मैंने ले लिया फ्राई पैन, उसमें मैंने ऐड कर दिया हाफ कप शुगर। उसको फैला लेना है, फ्लेम बिल्कुल स्लो होना चाहिए और जब तक ये हल्की हल्की मेल्ट होने लगेगी तब आपने चम्मच चलाना है, वरना ये हार्ड हो जाती है, फिर बाद में प्रॉब्लम करती है, या फिर ये बहुत ज़्यादा कड़वी हो जाती है या बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती है। तो इसको आपने मेल्ट करने लगे थोड़ा ध्यान करना है। मेल्ट हो गई। सिक्स इंच का मोल्ड ले सकते हैं और सेवन इंच का मोल्ड ले सकते हैं। उसमें मैंने ये कैरमल को डाला, कोई भी ऑयल से ग्रीस नहीं किया था, कुछ भी नहीं किया था। अच्छा, ये जाते साथ स्टिक हो जाएगी, जब इसको स्टीम लगेगी और ऑटोमेटिकली सॉफ्ट हो जाएगी। ठीक हो गया। सो अब हमने रख दिया साइड पर। अब हम करते हैं ग्राइंडर जग। अच्छा, इसमें ये नहीं है कि पानी का कतरा ना हो, ऐसा ना हो, वैसा ना हो, मतलब बहुत बहुत आसान रेसिपी है। तीन अंडे ऐड किए रूम टेम्परेचर के, साथ में शुगर ऐड कर दिया हाफ कप, फ्यू ड्रॉप डाला वनीला एसेंस, एक मिनट के लिए ब्लेंड कर लिया। ठीक है, रोक रोक के चला लो, जिस तरीके से फुल स्पीड पे चलाओ, स्लो स्पीड पे चलाओ, बस एक मिनट तक आपने इसको मिक्स करना है, ब्लेंड करना है, ताकि चीनी जो है ना वो मतलब ख़त्म हो जाए, दाना उसका। अब इसे हमने डाल लिया बाउल में। अब इसी जग को मैंने वॉश वगैरह कोई नहीं किया। अब इसके अंदर मैंने ऐड कर देना यहाँ पर ब्रेड जो हमने भिगो के रखी हुई थी मिल्क में, ठीक है, ताकि बहुत अच्छे तरीके से ब्रेड जो है ना वो बिल्कुल ब्लेंड हो जाए। ठीक है, अब इसको अक्सर लोग जो है ना वो छानते भी हैं, मैं आपको दिखाती हूँ, छन्नी से छान के डालते हैं, मैं आपको डाल के दिखाती हूँ, लेकिन इसके अंदर ना कहीं ना कहीं जो ब्रेड के होते हैं ना पीसेस वो रह जाते हैं और आप यकीन करें वो बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत मज़े के लगते हैं, कुछ भी नहीं होता। छानना बहुत ज़रूरी है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, अलग अलग सबकी रेसिपी, सबकी Recipes बहुत अच्छी होती हैं, लेकिन मैं अपने तरीके से आपको बता रही हूँ। तो मैं छानने लगी थी, आपको दिखा रही थी, लेकिन मैं कोई नहीं छानती, तो मैंने उसी तरह वापसी डाल दिया।
ठीक है, जग को साफ़ किया, अब इसको मिक्स कर लेना है। अच्छा, ये आता है लिक्विड तरीके से, ठीक है, लिक्विड वाला होता है। अब मैंने इसको पोर कर दिया, आप इसी कंसिस्टेंसी देख लो। अब क्या करना है, इसको हमने स्टीम करना है। तो स्टीम करने के लिए क्या होता है, इसके अंदर बिल्कुल पानी नहीं जाना चाहिए। तो हमने यहाँ पर ले लिया बटर पेपर, बटर पेपर को फोल्ड कर लिया, इसके ऊपर पिज़्ज़ा पैन मैंने रख लिया नाइन इंच का, ठीक हो गया। अब जो पतीले में हमने बेक करना है उसके अंदर तकरीबन पौना लीटर पानी होगा, या आप ढाई ग्लास पानी ले लो और आपने ऊपर अंदर छन्ना रख दिया है, उसके ऊपर आपने मोल्ड को रख देना है, ठीक है। और इसको पंद्रह मिनट पहले आपने मीडियम टू स्लो फ्लेम के ऊपर जो है ना रख देना है पतीला, स्टीम शुरू हो जाएगी, स्टीम आ जाएगी, ठीक है। मोल्ड रखा, इसको कवर करेंगे। कवर करने के बाद जो है ना इस पर कोई भी वज़नदार चीज़ दे देंगे और ये प्रॉपर फोर्टी फाइव मिनट लगेंगे। मैंने थर्टी फाइव मिनट के बाद ओपन किया और मैंने कहा चले देखते हैं मे बी हो जाए, लेकिन नहीं, इसने प्रॉपर फोर्टी फाइव मिनट ही लिए थे। ठीक हो गया। सो अब चेक करेंगे हम लोग इस तरीके से, और हम लोग इस तरह कोई भी टूथपिक वगैरह लगाकर चेक करेंगे। इसके साथ हल्की सी ब्रेड आ रही थी, वो बहुत सॉफ्ट थी। पता है क्या होता है, अगर आप इस तरह से आपको लगे हल्की फुल्की आ रही है, नीट आ रही है, आप अनमोल कर लोगे ना तो ब्रेक हो जाएगी, वो टूट जाएगी। तो आपने इस बात का ख्याल रखना है सिर्फ, ठीक है। थोड़ा सा टाइम और दे दो, लेकिन चीज़ तो अच्छे ईजीली हो जाएगी ना आप लोगों के लिए। सो यहाँ पर जो है ना ये देखें, अब ये बिल्कुल परफेक्ट जो है ना वो बहुत अच्छी स्टीम आ चुकी है, हमारी Pudding बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अभी मैं इसको निकालती हूँ और अनमोल्ड करने के ट्रिक भी आपको बताती हूँ। जब आपने अनमोल्ड करना है जस्ट तीन मिनट देने, दो से तीन मिनट आपने इस तरह रूम टेम्परेचर पे दो। उसके बाद एक पतली सी नाइफ़ लोगे, बारीक सी, और मोल्ड के साथ आपने नाइफ़ को रखना है और जो तीखी वाली साइड है वो अपने साइड पे लाते हुए इसको रोटेट करते जाना है, मतलब घुमाते जाओगे नाइफ़ को तो बिल्कुल ईजी इजीली हो जाएगा। अगर आप बहुत जल्दी करोगे तो ये क्या करेगी, caramle Pudding कटिंग हो जाएगी और अनमोल्ड करने लगे ब्रेक हो जाएगी। सो आपने इस बात का ख्याल रखना है। किसी भी ट्रे में, किसी भी प्लेट में आप लोग इसे अनमोल्ड कर सकते हो और अनमोल्ड करने के बाद माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त रेडी है। आप लोग इसका कैरमल देख सकते हो कितना ज़बरदस्त और यमी लग रहा है। अब आपको बताती हूँ कि इसको सर्व करने लगे मैं किस तरह से सर्व करती हूँ। ख़ासतौर पर जब गेस्ट आए हो, फैमिली हो या फिर बहुत अच्छा ओकेजन हो तो मैं लाजमी से बनाती हूँ। जो मैंने अभी कैरमल बनाया हाफ़ कप शुगर से मैं बना लेती हूँ, तकरीबन वन कप शुगर से या डेढ़ कप शुगर से बना लेती हूँ, ठीक है। उसके अंदर जो है ना अच्छे तरीके से उसको बनाने के बाद मैं जिस प्याली में निकालती हूँ उसमें थ्री से फोर टेबल स्पून मैं कंडेंस मिल्क अपने हिसाब से डालती हूँ। थ्री टेबल स्पून मिल्क ऐड करती हूँ, उससे अच्छे से फेंट लेती हूँ, उसका टेक्सचर बहुत अच्छा हो जाता है। अब उसे सॉफ्ट करने के लिए मैं उसके अंदर मज़ीद या तो कंडेंस मिल्क ऐड करती हूँ या फिर मैं मिल्क ऐड करती हूँ। अगर मुझे मीठा बहुत ज़्यादा लग रहा हो तो मैं मिल्क ऐड करती हूँ, अगर मुझे मीठा इतना ना लग रहा हो तो मैं कंडेंस मिल्क ऐड करती हूँ। उसे अच्छे से मिक्स करती हूँ। अगर लगे थिक है तो मैं हल्का सा गर्म भी कर लेती हूँ, माइक्रोवेव कर लो, चूल्हे पे बना लो। और जब आपने इस तरह से प्लेट में सर्व करना है तो जैसे थ्री मिल्क cake को आप लोग सर्व करते हो, साइड्स में दूध वगैरह पोर करते हो, इसी तरीके से उस यम्मी से मज़ेदार से कैरमल को जो सॉस बनाएंगे ना, उसको साइड पे मैं सर्व करती हूँ और वन बाइट के साथ तो कमाल का लगता है। इस ट्रिक को आपने ज़रूर आजमाना है, ज़रूर बनाना है और फिर मुझे ज़रूर फीडबैक देना है। I hope आप लोगों को ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। मिलते हैं बहुत ही ज़बरदस्त यूनिक आइडिया के साथ और ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।